हेलो विवर्स मैं फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए एक लड़ू को पाल जी का बहुत ही प्यारा से ड्रेस डिजाइन वूलन ड्रेस डिजाइन तो आए शुरू करते हैं डिजाइन बनाना तो सबसे पहले मैंने लिए हैं आपर ओन और कैची और ये क्रोश्या आप मोटी अगर आपके प्थ्ली और प्थ्ले लिए प्थ्ली उन के लिए प्थ्ली का यूज बूंगे क्रोश्या करें उसके बाद हम यह पर इस तरह से कि इस तरह से हम यह पर के नौट बनाएंगे और एक यहाँ पर हम चिन बनाएंगे एक चिन दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दरस यहाँ पर हम दस ग्यारा बारा हम यह बारा चिन बनाएंगे और इस तरह से जो फस्ट जो चेन है यह बिल्कुल सीधा रखना है चेन को और यहाँ सही ही इसको मोड देना है और जो फस्ट चेन में हम इसको इस तरह से डालेंगे इसको पकड़ते हुए और ऐसे इसको slip stitch से निकाल लेंगे उसके बाद हम यहाँ पर एक दो चेन लेंगे दागा डबल करेंगे और इस मैं से हम यहाँ पर डबल प्रोश्या निकालेंगे यह दागा भी हम साथ के साथ बंद करते जाएंगे इस तरह से हमको यह डबल प्रोश्या ले लेना है तो यहाँ से हम लास्ट तक आते हैं इस राउन में हमारी 28 डबल करोश्या है 12 चेन में 28 28 हमने यहाँ पर डबल करोश्या ले है और जो हमारी 1st चेन का यह वाला जो हिस्सा है इसमें लाकर हम इसको जोइंट कर देंगे तो यहाँ पर जोइंट करने के बाद एक बार स्लेप इस से नोट और लगाएंगे और इसको यहीं पर हम काट देंगे इस तरह से काट देंगे और धागे को पीछे की साइट ले जाकर हम इस तरह से अंदर कर देंगे हाय कुंद के लिए एस तरह यह अंदर होगी एमरें फिर ही सर्कल हमारा है उसके बाद हम दूष्य कण्रोरा सर्कल लेंगे लगें सर्य तो दूस्रे करका धालेंगे मैं दूहिंट लिए आपको जो कलर पसंद रहां है कि इसको भी उसी तरह हम नोट लगाएंगे इस तरह से यह नोट लगा लिया और इसमें भी हम बारा चेन बनाएंगे इसको हम उठाएंगे और इसके अंदर से इस तरह से हम इसको निकालेंगे हमें चेन को सीधा ही रखना है और सीधा रखते हुए पीछे के सैटिवी देखना है कि वह सीधा है या नहीं और फर्स्ट चेन हम इसको जॉइंट कर देंगे इसको इस तरह से पखर कर ूप स्लिप स्टिस े हम जॉइंट इसको कर देंगे जॉइंट हो गया हमारा यह दागा दो चेन लेंगे हम उसकी बाद दागा डबल करते हुए डबल क्रोश्य लेंगे 28 टाइमस इस तरह से डबल क्रोश्य लेंगे यह हमारा सरकल यह गूंता हुआ जाएगा इस तरह से डबल क्रोश्य लेते हुई इस तरह से पूरा हमें सरकल बना तो इसी तरह से हमें 28 चेंज मैं इसको बना के बताती हूं कि हम इसको किस तरह से गुमाएंगे यह दिखी इतना बन गया है तो इसको इस तरह से गुमा लेंगे और पूरा हमें 28 चेंज लास्ट तक ले जाएंगे इस तरह से हमें 28 चेंज ले लेनी हैं अब इसको इसको हम इधर बुमा लेंगे यह देखी आगे हमारा इस साइड में यह इस तरह से और इस लास्ट में हम हमें 28 चेंज होने वाली है इस तरह से हमें 28 चेंज कंप्लीट और दागा इसमें डालेंगे और इसको चेंज स्लिप स्टिट से बंद कर देंगी इस तरह से इसको बंद कर देंगे कर देंगे और इसको बैक साइड में एसका दगा निकाल देंगे अ और इस तरह से हमारा यहे पैटन त्यार हो जाएगा और नेक्स्ट हम दूसरा कलर यूज सकते हैं या फिर आप दो कल न बना सकते हैं तो देखिए इसी तरह से मैं यहां पर कलर यूज किये हैं पहले से रेडी किया हुआ है इस तरह से डिजाइन आएगा इस तरह से डिजाइन आएगा तो यह दो नंबर कानाजी के लिए मैंने बनाया है अगर आपके कानाजी और बड़े साइज की हैं तीन या चार नंबर की तो इनका आकार थुड़ा चोड़ा होगा इस तरह से फैला हुआ होगा तो यह सर्कल जो हैं वो और भी बनेंगी तो इस में आपको काउंट करके बताती हूँ कि दो नंबर कानाजी के लिए कितने सर्कल बने हैं तो चलिए आगे बनाते हैं कानाजी की चोली जो कि हम इसमें फिट करेंगे तो दो नमबर कानजी के लिए मैंने ये उनली है इस तरह से हम यहाँ पर एक नौट बनाएंगे और यहाँ पर हम एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आट, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा यहाँ पर 14 हमने चेन लिए है और 14 चेन लेने के बाद, इनको हमने सिंगल जो चेन है, सिंगल चेन है, जो यहाँ पर हमने इसको इस तरह से कर लेना है, तो बैगराउंड में मेरे बच्चों की आवाज आ रही होगी, आगी की साइड हम बनाते हैं, तो यह हमें इस तरह से सादा क्रोशिया, हाफ क्रोशिया इसको कहते हैं, हाफ क्रोशिया हम पूरे प्राउंड में लाज तक बना लेते हैं, तो मैं यहाँ तक हाफ क्रोशिया बना लेती हूं, आप क्रोशिलाज तक बनाने के बाद यहाँ पर हम दो चेन लेंगे इस तरह से इसको पलटतेंगे और इस फर्स्ट चेन में से ही हम डबल क्रोशिया निकालेंगे इस तरह से सेकंड मैंसे भी हम दो बार डबल क्रोश्या निकालेंगे एक और दो बार डबल क्रोश्या इसी तरह से हम सभी मैंसे सभी चेन मैंसे दो बार डबल क्रोश्या निकालेंगे इस तरह से दो बार डबल क्रोश्या निकालेंगे तो एक नमबर और दो नमबर कानाजी के लिए सेम यही pattern बनेगा यह उनको same pattern उनको fit आता है आप चाहें तो इसको साथ के साथ आप इसको दबाते हुए जाए इस तरह से तो बाद में आपको crochet यूज़ करना नहीं पड़ेगा इसको दबाने के लिए आप साथ के साथ इसको दबाते हुए जाए तो यहाँ पर मैं पूरा complete करके दिखाते हुए डबल क्रोश्या एक में से दो बार एक chain में से दो बार आपको डबल क्रोश्या लास्ट तिक निकालना है तो यहाँ पर हम लास्ट में आ गए हैं तो यहाँ पर फिर से हम दो chain लेंगे और फस्ट chain में धागा डालेंगे इस तरह से और एक next single chain और उसके बाद भी single chain लेना है एक, दो, तीन, चार हमने single chain लेनी है चार उसके बाद इस तरह से चार single chain लेनी है और एक, दो, तीन, चार चोथे में आपको चोथी chain में आपको इस तरह से double crochet single chain में एक chain में एक double crochet इस तरह से इसको बनाना है तो हमने चार हमने यहाँ लिये है chain और चार हमने इसमें लिये है तो हमर पस 8 chain हम यहाँ पर छोड़ देंगे इधर side में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यहाँ तक हम इसको single single करते हुए single chain में एक double crochet इस तरह से हम हर एक में से बनाते हो जाएंगे तो इस तरह से यहाँ पर हमारा ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यहाँ पर हमने दो और लेने है double crochet इस तरह से अब हमें ये एक, दो, तीन, चार चोथे में हमें यहाँ पर double crochet लेना है और सब को single double crochet बना लेना है इस तरह से यह हमारा complete हो गया राउं यह हमारी चोली का हिस्सा मुड़े च्छीक दिया है च्छीक दिया है हमने मुड़े उसके बाद हम दो चेन लेंगे पहले में से ही double crochet लेंगे उसके बाद सबी मैंसे हम single single double crochet लेते जाएंगे एक चेन में से एक बाद सबी मैंसे double crochet last तक बना लेंगे यहां हमने double crochet बना लिया है last तक single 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 उसके बाद हम तीन चेन लेंगे इसको पलट कर पहली चेन में double crochet निकालेंगे उसके बाद जो अगली चेन है उसमेंसे दो बार double crochet निकालेंगे इस तरह से और जितनी भी चेन है सबी मैंसे एक मैंसे दो बार double crochet निकालेंगे इस तरह से हम इसको last तक पूरा कर लेंगे last तक complete करने के बाद next round बनाएंगे तीन चेन लेंगे इसको पलट लेंगे पहरी चेन मेंसे double crochet और इसमेंसे एक बार double crochet उसकी अगले चेन मेंसे दो बार double crochet और next मेंसे एक बार उसकी next मेंसे दो बार double crochet यानि एक single double crochet और एक double double crochet इस तरह से ये serial आपका बनता जल जाए तो इसको हम last तक बना लेंगे इस तरह से हम एक single एक double का double crochet last तक बना लेंगे तो ये complete हो गया है आपर हम इसे बंद कर देंगे दागा सीधी साइड की तरफ अंदर दबा देंगे इस तरह से इसको हम अंदर फ्रूशा से ही निकाल देंगे और ये हमारा काना जी की चोड़ी और घेर त्यार हो गया है अब जो हमारे ये दिजाइन है ये जो डिजाइन है ये घेर यहां पर आएगा इस तरह से इस तरह से आएगा इसके लिए हम स्वीदागी के यूज करेंगे यहां से हम स्वीदागी का अंदर यंदर यूज करेंगे और इसको चारों तरफ तांक देंगे मैं बताती हूं कैसे टांकेंगे यहां पर मैंने सुई में दागा डाल लिया है अब जो लास्ट में इस जगह हमने इस तरह से नोट लगाना है सुई की तरह मदद से इस तरह से नोट लगाएंगे और जो तो यह हिस्सा है इसमें से हम धागा यह निकालेंगे इस किनारे पर और जो यह नोट लगाया है हमने यह इसमें से सुई को निकाल देंगे और इस नोट को खीच लेंगे इस तरह से यह टाइट हो जाएगा और आप इस तरह से इसको निकाल दीजिए और यह हिस्सा है हमारा इस तरह से हम इसमें से धागा निकालेंगे और एक इसमें से निकालेंगे इस तरह से और फिर उसके बाद यहां टांका लगाएंगे इस तरह से फिर नेक्स टांका इन दोनों को उठाते हुए लगाना है इन दोनों को उठाते हुए लगाना है इस तरह से और फिर इसमें से निकालना है तो इस तरह से आपको यह सिलते हो जाना है तो आगे की साइड आपके पुशा इस तरह से नजर आएगे यहां टांके लगते जाएंगे इस तरह से और यहां तक आपको यह अपनी घेर में सिल लेना है तो मैं पूरा कंप्लियों सिल के बताती हूं देखिए लास्ट में मैंने यहां लास्ट तक सिल लिया है और यहां पर हमें नौट लगा देंगे इस तरह से नौट लगाने के बाद इस धागे को अंदर यह अंदर निकाल देंगे ऐसे और यहां से हम कट कर देंगे तो यह हमारा लट्टू कुपाल जी का प्यारा सा डिजाइन रेडी है यह देखिए कितना प्यारा डिजाइन है तो यह हमारी ड्रेस रेडी हो गई तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि ड्रेस आपको कैसी लगी और में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा बैल आकन प्रेस कीजिएगा और आप अल नौटिफिकेशन दबाए जाएंगे तो आपको मेरी सारी वीडियो नौटिफिकेशन बॉक्स में मिल जाएंगी तो वीवर्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई